शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। चीन के सैनिकों द्वारा गलवान घाटी में हुई झड़प में 20 सैनिक शहीद हुए, जिसमें भारत में काफी रोष है। ऐसे में चीन से आर्थिक संबंध पूरी तरह से बंद करें, ऐसा आह्वान लोगों ने किया।
चीन और भारत तकरार बढ़ती ही जा रही है। ऐसे में एक ऐसे में भारत द्वारा लकड़ी का जो पुलिया बनाया गया है वो कहीं ना कहीं चीन के आंखों में अच्छा दिखाई नहीं दे रहा है, जिसके चलते चीन ने भारतीयों को रोकने की कोशिश की और इसी के बीच भारतीय जवान और चीन के बीच में तू-तू मैं-मैं हुई, जिसके चलते दोनों में झड़पें हुई और इस झड़पों में इस घटना में भारत के 20 जवानों को शहादत मिली है, तो वहीं चीन के 42 जवानों को भी भारतीय जवानों द्वारा मौत के घाट उतार दिया गया है। जवानों की खबर आते ही शहीद हुए जवानों के परिवार में मातंग सा छा गया। वीर शहीद जवानों के बूढ़े माता-पिता, पत्नी और छोटे बच्चे एक दूसरे को बिलख बिलख के रो रहे थे, तो वहीं घर में बैठे भारतीय नागरिकों के आंखों में आंसू और चीन के लिए अंगार के शोले दिखाई दिए। चीन को जवाब बुलेट और वॉलेट से देने की मांग इस समय में शहर के नागरिकों ने की है।
गलवान घाटी में जिस प्रकार से चाइना और भारत के बीच में जो भिड़ंत हुई, जिसमें चाइना के द्वारा हमारे भारत के 20 जवान शहीद हो चुके थे, उन शहीदों की आग अब तक हर किसी के सीने में धधक रही है। इस समय में हम हुडकेश्वर परिसर में, जहां पे कुछ शहर के नागरिक मौजूद है, आइए उनसे उनकी जुबानी सुनते हैं कि क्या चल रहा है उनके मन में शहीद जवानों को लेके।
मेरा ये कहना और ये मानना है कि वो आज जो दुश्मन ने आंख दिखाया और हमारे भाइयों जो शहीद हुए, उनके मौत के जिम्मेवार में कहीं ना कहीं हम भारतवासी भी बहुत ही शामिल हैं। मैं हर, हर, हर भारतवासी से अपील करना चाहती हूँ कि जब भी वो चाइना के सामान को देखे, उसमें देखे कि वो हमारे उसमें हमारे जो भी जवान है उनके खून सना हुआ है, प्लीज मत खरीदे। और इस तरह से हम वो जो जवान हमारे बॉर्डर पर लड़ रहे हैं और आज हम उनका सामान न खरीद के हम उनको सपोर्ट कर सकते हैं और दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दे सकते हैं।
मेरा ऐसा ही कहना है कि जो चाइना का जो माल आ रहा है वो अपन खरीदे ही नहीं। अगर अपन खरीदेंगे नहीं तो वो माल आएगा ही नहीं। और इस तरह से अपने को जो है चाइना को कहीं ना कहीं बताना पड़ेगा कि अगर आप हमारे जवानों पे अगर कुछ भी हमला करते हो और कायराना हरकतें करते हो तो उन लोगों को भारतवासी जो है वो लोग भी इनका सामान बैन कर सकते हैं और बैन करने से उनको काफ़ी ट्रेड मार्क में नुकसान हो सकता है और अपन सबने बैन करना चाहिए। मैंने ऑलरेडी चाइना सामान पे बैन कर दिया और आप मैं हर, हर, हर लोगों को अपील करता हूँ कि वो लोग भी चाइना का सामान ना ले और उनको उसी तरह से जिस तरह से वो अपने को तकलीफ दे रहे हैं वैसे उनको भी ट्रेड वार में तकलीफ दिया जाए।
देना चाहिए। मैं डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन की तरफ से वाइस प्रेसिडेंट हूँ और मैं अपनी तरफ से श्रद्धांजलि देता हूँ पहले शहीद जवानों को। इसके अलावा मेरा ये कहना है कि जो उन्होंने किया है ये एक कायराना हरकत है। रात के अंधेरे में आके उन्होंने हमारे जवानों पे हमला किया और इसके अलावा हमने जो भी सामान है उनका जो आ रहा है वो लेना नहीं चाहिए। गवर्नमेंट ने भी इसमें कुछ स्टेप्स लेने चाहिए कि सामान इंडिया में ना आए और इंडियन लोगों ने अगर सामान लेना बंद कर दिया तो ऑटोमेटिकली सामान आना बंद हो जाएगा। इसीलिए मेरा ये सबसे अपील है और ये है कि भैया ये कोई भी चाइनीज़ सामान ना खरीदे।
बिल्कुल ऐसी कोई चीज़ नहीं जो इंडिया बना नहीं सकती है, क्योंकि नामुमकिन को मुमकिन बनाना ये बाएं हाथ का खेल भारतीयों का है। भारत ने यदि मन में ठान लिया तो वह दिन दूर नहीं जो विश्व में तो अपना पूरा परचम लहराएगा ही, लेकिन चाइना की जो जड़ें जो है उसको भी उखाड़ फेंकने में समय नहीं लगेगा, क्योंकि भारत एक ऐसा देश जिसमें कई जवान इस देश के लिए मर मिटने के लिए अब तैयार है। कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ संजय मीरे, INBCN news, nagpur.
माता की जय, भारत माता की जय, भारत माता की जय, भारत माता की जय।